बच्चों को lunch box में क्या दें, ये सब मम्मियों की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो आज मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करती हूँ एक बहुत ही हेल्दी और कम तेल में बनने वाली रेसिपी से, जो बहुत ही प्रोटीन रिच है और टेस्टी भी है। साथ में बच्चे पूरा डिब्बा फिनिश करके आएंगे। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने स्प्राउटेड काले चने ले लिए हैं, तो आप इसके बदले दाल भी ले सकते हैं और स्प्राउट ना भी हो चने में तो भीगे हुए चने भी ले सकते हैं। तो अब इसको एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और तकरीबन एक कप तक के, उम, चने ले लेंगे। साथ में एक हरी मिर्च डाल दी जो तीखी वाली नहीं है, और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डाल देंगे काट करके, जिसे काट करके डालने में ये आसानी से पिस जाएगा। और पानी डाल करके एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसको बहुत पतला नहीं रखना है, बस इतना ध्यान रखें। चना बहुत हेल्दी होता है, प्रोटीन रिच होता है, तो मैंने चना आज यूज़ किया। आप चाहें तो इसकी जगह मूंग की दाल ले सकते हैं या फिर आप, अ, इस पे, अ, सूजी ले सकते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ों से इसको रिप्लेस कर सकते हैं। अब बैटर तैयार हो गया है, यहाँ पे पानी डाल देंगे और नमक डालेंगे आधा चम्मच के करीब और इसको मिक्स कर लेंगे। तो अब मैंने आधा कप के करीब चावल का आटा लिया है और इसको डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी मेंटेन कर लेंगे, मतलब बहुत ना ज़्यादा थिक हो ना बहुत ज़्यादा पतला हो। तो कुछ इस तरह से बैटर हम इसको रखेंगे। अब चलिए आलू की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के उबले आलू लिए हैं और इनको हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो आप अपने बच्चों को tiffin mei kya देते हैं ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। और एक पैन में थोड़ा सा तेल लिया है मैंने और आधे चम्मच काली सरसों के दाने, एक चम्मच, अ, चने की दाल, एक चम्मच उड़द की दाल, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च बिना सीड के है, अदरक को मैंने ग्रेट करके लिया है, आठ दस करी पत्ते, दो लाल मिर्च। अब इसको डाल करके, अ, फ्राई कर लेंगे। तो अगर बच्चे मिर्च खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप उसको हटा भी सकते हैं, पर मैं अब थोड़ा-थोड़ा उनको देना शुरू कर रही हूँ जिससे उनको आदत पड़े थोड़ा मिर्च खाने की। आधा कप प्याज डालेंगे और प्याज को बिल्कुल हल्का सा ही हमें फ्राई करना है। इसको सिर्फ जैसे ही ट्रांसलूसेंट होगी, मतलब हल्की सी ट्रांसपेरेंट से दिखे आपको, बस इतनी देर। अब इस पे डाल देंगे थोड़ी सी हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा नमक डालेंगे इसमें, क्योंकि नमक हमने बैटर में डाला है इसलिए ध्यान से डालेंगे। बीस तीस सेकंड तक इसको फ्राई करेंगे जिसमें हल्दी जलने ना पाए। अब इसमें आलू डाल देंगे, हरा धनिया ढेर सारा कटा हुआ, और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ये, अ, जो आलू है ये बहुत टेस्टी बनता है, इसकी फिलिंग बच्चों को बहुत पसंद आती है और आलू के बिना तो मेरे बच्चों का गुजारा ही नहीं होता है, उनको बहुत पसंद है। पर अगर आप आलू नहीं देना चाहते तो फिर इसकी जगह पर स्वीट पोटैटो मतलब शकरकंद भी ले सकते हैं। पानी डाल देंगे दो तीन चम्मच और इसको अच्छी तरह से पका लेंगे जिससे सारे फ्लेवर इसमें मसाले के मिक्स हो जाएं और ये आलू भी थोड़े से मॉइस्ट हो जाएं, बिल्कुल ड्राई ना रहें।
और दो मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे अच्छे से। तो बहुत अच्छी ये इस तरह से फिलिंग तैयार होती है। तो यहाँ पर देख रहे हैं आलू अच्छी तरह से ड्राई हो गया है और मिक्स हो गया है। अब इसको थोड़ा ठंडा करेंगे और एक बड़ा सा साइज़ लेकर के इसको हम ऐसे मतलब ब्रेड के शेप का दे देंगे, मतलब स्क्वायर शेप में ऐसे इसको शेप दे देंगे साइड से घुमाते हुए। और अब लेंगे सैंडविच मेकर, इसकी गैस मैंने ऑन कर दी है, इसको गरम करेंगे, साथ में इसको हल्का सा ग्रीस कर देंगे। तो इसमें आप चाहें तो घी या फिर बटर भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत कम तेल घी का इस्तेमाल होगा इसमें। अब अच्छी तरह से बैटर को फैला देंगे पतला पतला, बहुत मोटा ना रखें इसको, अच्छी पतली थिन लेयर आएगी। और अब इस पर हमने ये जो आलू की टिक्की तैयार की है इसको डाल देंगे। अब ऊपर से भी इसको कवर करेंगे बैटर से, तो पूरे में अच्छी तरह से स्प्रेड कर दें, नहीं तो आलू बाहर आ जाएगा। अब कुछ बूंदे तेल की और भी डाल देंगे हम इसके ऊपर, जिससे ये ऊपर बैटर चिपके नहीं। बंद करेंगे और इसको दो से तीन मिनट तक दोनों साइड से सेकेंगे। तो आँच को धीमा ही रखें जिससे अंदर तक बहुत अच्छा सिक जाए। और बस तीन मिनट के बाद पलट देंगे और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। चाहे तो आप बीच में खोल करके भी देख सकते हैं, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कितना सिका है या नहीं। ये देखिए परफेक्ट गोल्डन कलर, और ये हमारा बिना ब्रेड का बहुत ही हेल्दी सैंडविच बन करके तैयार हो गया है। अब इसी तरह से मैं और भी बना लूँगी और बस इसको बीच में से कट करेंगे और बच्चों की पसंद के सॉस या चटनी के साथ इसको सर्व करें, लंच बॉक्स में दें या फिर आप इसको शाम की चाय के लिए बना सकते हैं, मेहमानों के आने पे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी हैं, हेल्दी हैं और आसानी से बने हैं। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आप बच्चों की lunch box recipes में इंटरेस्टेड हैं और आप आगे और भी ऐसी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मुझे पता चलेगा आपकी पसंद और नापसंद का, साथ ही आपकी ज़रूरत का। देखते रहें Samad's kitchen. Thank you so much.